अठारवी सदी तक लोगों के पास ट्रांसपोर्ट की कोई सुवधा नहीं थी। उस समय एक शहर से दूसरे शहर जाने के लिए कई मुसीबतों का सामना करना पड़ता था। लेकिन उनीसवी सदी में आई रेल करांती ने दुनिया का चहरा बदल दिया। उस समय ऐसी जगों पर रेलवे के रूट्स बनाए गए जहां पहुंचना बेहदी मुश्किल था। आईए जानते हैं ऐसे ही कुछ खतरनाक रेलवे रूट्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। वाइट पास अलास्का अमेरिका ये रेल रूट अमेरिका के अलास्का प्रांथ में बनाए गया है जिसकी लंबाई 176 किलोमीटर है जिसे 1900 में खुला गया था। 1982 में कोईला उद्यों के धसने के बाद इसे बंद करना पड़ा। हाला कि 1988 में इसे परिटन के लिए खोल दिया गया। एक तरफ चटान और दूसरी तरफ गहरी खाई होने के कारण परिटक्स सफर के दौरान डर के मारे अपनी आखें बंद कर लिते हैं। इस ट्रैक की सब से बड़ी खासियत है कि ये बर्फी लेक शेत्रों से होकर गुजरता है। इसे ट्रेन आफ क्लाउद्स भी कहा जाता है क्योंकि ये इतनी उचाई पर है जहां हमेशा बादल चाहे रहते हैं और ट्रेन बादलों से होकर गुजरती है। एंडीज परवतमाला से गुजरने वाला ये रास्ता उत्तर पश्यमी अर्जंटीना से होता हुआ चिली की सीमा तक जाता है। 27 साल की मेहनत के बाद ये रेल रूट 1948 में बन कर तयार हुआ। 4220 मीटर की उचाई पर काम करना इंजीनियर्स और कामगारों के लिए बहुत मुश्किल साबित हुआ। जिगजग आकार के इस रूट पर 29 पुल 21 सुरंगे और 13 इनलैंड ब्रिज हैं। कई बार तो इतने घुमावाते हैं कि ट्रेन किसी साब की तरह पट्रियों पर घूमती हुई दिखाई देती है। कुरेंडा सिनिक रेल रोड ऑस्ट्रेलिया ये रेलवे ट्रैक ऑस्ट्रेलिया में मौजूत है। 1882 से 1891 के बीट बना ये 34 किलोमीटर लंबा रास्ता एक घने जंगल से होकर गुजरता है। जो विश्व धरोहर, बैरन नैशनल पार्क और मैक एलिस्टर रेंच को जोड़ता है। इस रास्ते पर कई झढ़ने, तीखे मोड और गहरी खाईया है। इस ट्रैक के पास एक बड़ा जढ़ना है। जब ट्रेन इस ट्रैक से होकर गुजरती है, तो जढ़ने का पानी यात्रियों को जम कर भिगोता है। ये रूट सिर्फ 7.2 किलोमीटर लंबा है, लेकिन पूरा नैरो गेज पर बना है। इस ट्रैक को दो पहाडों को जोडने के लिए बनाया गया है। 1877 में इस रूट को बनाया गया था जो 640 फुट की खड़ी चड़ाई पर है। जिन लोगों को उचाई से नीचे देखने में डर लगता है, ये रूट उनके लिए बिलकूल भी नहीं है। इसके पुलों और तीखे मोडों पर ट्रेन बहुत ही धीरे और साबधानी के साथ गुजटती है। नीचे हजारों फीट गहरी खाई और उपर फर्राटा भरती ट्रेन सबको रूमान चित करती है। चिन्नई रामेश्वरम रूट भारद। समुद्र पर बना 2.06 किलोमीटर लंबा ये पुल दक्षण भारतिय महानगर चन्नई को रामेश्वरम से जोडता है। 1914 में बनाया ये पुल बीच में खुलता भी है और वहां से जहाज और फेरी जाते हैं। कंक्रीट के 145 पिलर पर टिके इस पुल को समुद्री लहरों और तुफानों से हमेशा खत्रा बना रहता है। इसके उपर ट्रेन में सफर करना रोमान्चक है। कई बार पानी का स्तर बढ़ने पर ट्रेन पानी को चीरते हुए आगे बढ़ती है। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक और शेर करें। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें।